शिवलिंग पर शहद चढ़ाने से क्या फ़ल मिलता है बहुत सारे साथ ही कमेंट करके हमसे पूछ रहे हैं प्यारे बंदू जनों अक्सर आपने भी कभी ना कभी शिवलिंग पर शहद जरूर चढ़ाया होगा लेकिन शायद आपको ये नहीं पता होगा कि अगर हम शिवलिंग पर शहद चढ़ाते हैं तो उसका क्या फ़ल मिलता है और अब जब आपको पता चलेगा कि शिवलिंग पर शहद चढ़ाने के क्या फ़ल होते हैं तो आप भी यह जानकर दंग रह जाओगी कि शिवलिंग पर शहद के चढ़ाने से किस फ़ल की हमें प्रात्ती होती है बहुत दिनों से मैं कोशिश कर रहा था ये एपिसोड आपके लिए लेकर आने की लेकिन पूजा पाठ में व्यस्त होने के कारण हम आपके सामने हाजिर नहीं हो पा रहे थे प्यारे बंथू जरों आज मैं आपको बताऊंगा शिवलिंग पर शहद चढ़ाने के लिए कौन सा दिन सबसे शुग होता है किस दिन शिवलिंग पर अगर आप शहद चढ़ाती हैं तो आप शंकर भगवान से जो ही मांगोगे आपको मिल जाता है प्यारे बंधू जरों शिवलिंग की पूजा करने से मनुष्य के सभी पाप नश्ट हो जाती है इस जनम का या पूर्व जनम का कोई पाप वो भी कट जाता है शिव पूजा करने से प्यारे बंधू जरों कहते हैं कि शिवलिंग की पूजा करने से सुक्सो भागी की प्राप्ती होती है यशोधन की प्राप्ति होती है तो चलिए महादेव को प्रणाम करते हुए आज की अपिसोड को स्टार करते है जै भोले भंडारी ओ बाबा जै भोले भंडारी कोन सित पस्या मैया गंगा ने की थी जिसको जगा अपनी जटा में दी थी अब की बारी हमारी ओ बाबा जै भोले भंडारी हम आरती ओ तारे तेरी जै भोले भंडारी बोले भोले नाथ भगवाने की जै हर हर महादेव नमस्कार सु स्वागतम आभार आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल और मैं पंडित निति शास्त्री आप सभी भत्तों का आज के एपिसोड पर हार दिक स्वागत करता आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे और भगवान धोले नाथ की कृपा आप सभी के उपर बनी रहे यूँ तो हम शिवलिंग पर बहुत समंगरियां चढ़ाते हैं हम पुष्प चढ़ाते हैं दूज चढ़ाते हैं हम चावल भी चढ़ाते हैं हम मीथा जल भी चढ़ाते हैं और प्रतेक समंगरी का अपना एक अलग-अलग महत्व होता है अपना एक अलग-विशेश फ़ल होता है लेकिन शिवलिंग पर शेहद चढ़ाने से क्या फ़ल मिलता है तो प्यारे बंधुजरों शेहद एक ऐसी बहु मुल्य एक ऐसी समंगरी है जो शिवलिंग पर चढ़ाने के आपको एक नहीं अनेकों अनेक फायदे मिलते हैं शिवलिंग पर शेहद चढ़ाना बहुत शुब कहा गया है शास्त्रा दुसार अगर आप शिवलिंग पर शेहद चढ़ाते हैं तो आपको हर इच्छा आपकी पूर्ण होगी शंकर भगवान की प्रपासे शिवलिंग पर शेहद चढ़ाने से धन संपत्ती की प्राप्ती मिनुष्य को होती है अगर आपको लाइस में पैसे की प्रोब्लम बहुत ज़ादा आती है तो आपको शिवलिंग पर शेहद अरपड करना चाहिए अगर आपके उपर कर्ज बहुत ज़ादा हो गया है आपका लोन बहुत ज़ादा आपके उपर हो गया है आप चुका नहीं पा रही है तो शिवलिंग पर ओब शिवाय नमहा बोलते हुए या ओब नमहा शिवाय बोलते हुए शिवलिंग पर शहत चढ़ाना प्रारंब कर देजिए आपका बड़े से बड़ा कर्ज कुछ दिनों में ही समात होना शुरू हो जाएगा शिवलिंग पर शहत चढ़ाने से मनुष्य के बिगड़ते हुए काम बनने लग जाते हैं अगर आपके कारिया में बाधा आती है अगर आपके कारिया में रुकावट आती है आपका कोई भी कारिया असानी से नहीं वनता तो आप शिवलिंग पर शहत चढ़ाना स्टाक कर दीजिए आपका कभी भी कोई भी काम नहीं बिगड़ेगा प्यारी बंधु जनों शिवलिंग पर शहत चढ़ाने से मनुष्य के पुन्यों में बढ़ोत्री होती है अर्था जिस मनुष्य को लगता है कि उसका भाग्य उसका साथ नहीं देता या आपको लगता है आपकी किस्मत बहुत कमजोर है तो शिवलिंग पर सच्चे मन से शहत चढ़ाना स्टार्ट कर दीजिए कभी भी आपकी किस्मत आपका साथ नहीं छोड़ेगी हमेशा आपका गुड़लक आपके साथ रहेगा शिवलिंग पर शहद आप शुक्रवार के दिन चढ़ाएं ये सबसे जादा शुभ और सबसे पवित्र दिन शिवलिंग पर शहद चढ़ाने के लिए माना जाता है प्यारी बंधु जनों अगर आपको अनवश्यक रूप से शत्रों को सामना करना पड़ता है तब भी आप इस प्रियोग को कर सकते हैं तो आज का एपिसोड आपको कैसा लगा है अपनी राए हमें जरूर बताईएगा मिलेंगे आपसे नए अध्याय में किसी नए विशे के साथ तब तक के लिए जय माता की ओम नमाश्यवाए